वो इस्टार्ट होती है और हमारा में कैरेक्टर जिसका नाम ही यून, इसे हम देखते हैं, हून एक पुलिस ओफिसर है, इससे ही में हम देख सकते हैं, एक गैंग्स्टर की फिनरर कर वो आया हुआ है, वहाँ और भी गैंग्स्टर से तो उनके साथ उसकी लड़ाई हो जाती है, यून शेर जाता है, क्योंकि उसे लगता है कि उसने जो भी क्या, वो सब सही था, जो करप्शन चल रहा है, इसके वारे में उससे सब कुछ पता है, उससे कंट्रो करने के लिए दूसरे पुलिस आय हुए है, उन्हें भी हो मारता है, अभी अभी हमें जो सीन देखा, य इस पहने हुआ है, वो खिरकी से बाहर देख रही थी, और उसे हून ट्राफिक में दिखा, हून अभी भी किसी से लड़कर आया था, तो उसका चैना बिगड़ा हुआ है, इसी तरह से पहली बार एक दूसरे को देखते हैं, नेकसिन में पुलिस स्टेशन में हून के पास और इसे मारा भी था, इन दोनों में बहुत बड़ी दुश्मनी है, बॉस जब हून की फाइल देखता है, तो कहता है कि तुमने तो अपने पूरी लाइफ खराब कर दिया, तुम खुद करोट बन गए, तुमारे वाइफ ने भी तुम्हें छोड़ दिया, एक अलकोलीख ह तुम मुझे घटी आदमी समझते थे, अब देखो तुम्हेरा क्या हुआ है, यून इस मीटिंग से अफसेट होकर अपने फ्रेंस के साथ ट्रिंक करने के लिए बहार जाता है, ड्रंक होकर घर आता है, हर रोज इसी तरीके से वो ड्रंक होता रहता है, नेक से में लेखते ह रहा था, हुन वहाँ पहुचा और उसे चाप को इसने ले लिया, इस वर्कर को हुन जानता है, उसे पता है कि ड्रंक्स करता है, उसके लॉकर में चेक करने के बाद उसे बहुत सारे ड्रंक्स मिल भी जाते है, ये वर्कर उसे कहता है, कि ये ड्रंक्स तुम ले लो और इसे बेज़ दो, तुम्हारी लाइफ वैसे में बरबाद हो चुकी है, कि उन हमेशा इस वरकर को समझाता रहता था, कुछ में हो गलत करें, तुसे समझा कर उसे छोड़ देता था, इस बार ये वरकर हुन को कहता है, कि तुम कुछ भी मुझे अडवाइज ने दे सकते हैं, तुम आप में हम देखते हैं, किम अपनी फियांसे जॉन के साथ पुलिस टेशन में है, जॉन कीम को पब्लिक में मार रहा था, एक पुलिस ओफिसर में उसे देख लिया, और अरेस्ट करकर ले आया है, जॉन पुलिस टेशन में थोड़ा सा भी डर नहीं रहा, वो कुछ कॉस रहा था, यह सब यून देख रहा था, पार्किंग में जब जॉन गाड़े निकलता है, तो किम उसके साथ नहीं चाना चाते है, उसके पास आता है और उसे जबर्दस्ति करता है, बहता है कि मेरी ओर्डर तुम ना सुना, यह मुझे ज़रा भी अच्छा नहीं लगता, किम कहती है, मेरी सिस्टर से उसकी डावरी के बारे में मुझे बात करनी है, जॉन किम को कहता है, तो मैं इसके बारे में ज़्यादा वरी करनी के जरूरत नहीं है, इसके बाद वहाँ से चला जाता है, इस सीन से हमें पता चलता है, किम की सिस्टर को जॉन उसकी डावरी में पै यूम में सब कुछ देखा था, इसलिए उसके पीछे ही वो था, यूम उसे पुलीस टेशन देख राता है, उसके मलंपट्टी विग्रा करता है, घर जाते वाप यूम किम से कहता है, कि अगर तुम्हारा रोने का मन हो, तो रो डालो, तुम्हारी फिरिंस को ऐसे मत दबाओ, निक्स डेम देखते है, जॉन किम के साथ अपने एक फैमिली फोटो ले रहा होता है, यहाँ अबर किम सही से स्माइल नहीं करे, तो इससे जॉन नाराज हो जाता है, वो एक पब्लिक इवेंट में किम के साथ जाने वाला था, और वो किम को कहता है, कि तुम लोगों के साथ नैचरल नहीं रहती, उससे वो घरे छोड़ जाता है, किम फिर पार्ग में खुमने के लिए आती है, इसी पार्ग में ह्यूं भी है, पेड़ के नीचे अपनी वाइफ को उसने कॉल लगाया है, आज उसके बेटे का बर्ड़े है, और उससे थोड़ी से बात करना चाता है, वो उसकी वाइफ उसे नहीं करने देती, उसके बेटे के लिए स्टफ लाइंग उसने बाइक किया था, उससे देना चाता था, वो गिरिगर आता है, पर फिर भी उसकी वाइफ मना कर देती है, वो फूट फूट कर रो रहा था, और यह सब किम ने देख लिया, रात में हम कि फिर से जॉन किम के पास आता है वो किम को समझाता है और कहता है कि अब तब मैं पॉलिटीशन नहीं बना हूँ एक बार मेरे हाथ में पावर आ जाए तब तुम्हें जेसी मर्जी होगी वैसा तुम रहे सकती हो तुम्हें अगर नहीं लगता कि आज तुम्हें स्माइल करना चाहिए तुम मत करना लोग तुमसे डरेंगे और सब तुम्हारा एकसेप्ट करेंगे नेक्स जेक बुली स्टेशन में बास ने सब लोग की मीटिंग बुलवाई है उन्हें इक टिमिनल को पकड़ना था पर वो पकड़नी पाया इन सब को बहुत डाटता है हून को भी वो परसनली अटाइक करकर बोलता है हून का एक अच्छा फ्रेंड है जिसका नाम है एडी एडी हून को समझाता है कि उस पर थोड़ा भी ध्यान मत देना अब नेकसे में हम देखते है हून जब रस्ते से चाह रहा था तब उसे किम ने देख लिया कल हून जब पाक में था वो दुखी था क्योंकि अपने बेटे को उसका प्रेजेंट नहीं दे सकता वो स्टाफ लाएं में वहीं छोड़कर चला गया था ये किम के पास है उसके पास आती है और कहती है कि बहुती ब्यूटिफुल किफ्ट था मैं ऐसे ही वहाँ उससे नहीं छोड़ सकती थी वो गिफ्ट वो हून को वापस कर देती है ये कहे कर वहाँ से हो जा रही थी तो भी हून उससे रोक लेता है ये बादी करते है और इसके बाएं डिनर के लिए एक जगा पर आते है इस जगा का डिनर हून को बहुत पसनाता है वो फासली खा रहा होता है उसे फिर रिलाइज होता है और किम को कहता है कि स्वारी मैं ज़रा फास्ट खा रहा हूँ किम कहती है अच्छा फूट डिरेकली हाट तक जाता है यून ने सही से समझ नहीं पाता और थोड़ा सा हसता है इनका डिनर खतम होने के बाद किम यहाँ से जाने वाली है पर इस चीट के अधर साइड पर टैंगो का क्लास देखते ह किम को टैंगो बहुत पसन है यून पुछता है कि तुम क्या देख रही हो किम कहती है शादी से पहले में टैंगो सिखती थी उसे टैंगो डांस करना बहुत अच्छा लगता है यून फिर पुछता है कि तुम्हें डांस करना है और उसे बैरेकली वहाँ लेकर जाता है वह फिर वहां के स्टूडेन के साथ beautiful dance करती है यून ने किम की wish complete की तो उसे बहुत अच्छा लगता है पारिश आके वो भागते भागते उसके पास गया उसे उसने गले लगा लिया इसके बाद है दोनों intimate हो जाते है इसके बाद नेक से मैं देखते है किम घर आ चुकी है उसके मदर उसे मिलने के लिए आती है किम अपने कपड़े चेंज कर रहे थी तब उसके बौड़ी पर मद करता ही मुझे रिमेंबर करना है यह सब जीजें हुन याद कर रहा था हुन जब अपने फ्रेंड एडी के साथ लंच करता है उसका फ्रेंड को सही करो जड़ा एक राइट ट्रैक पर आजाओ बौस हुन को हीट करता है उसी वजह से बाकी लोग में भी तकलिफ हो रही है गयता है कि तुम्हारा ट्रांस्पराम करवा सकता है अगर तुम यहाँ से चले जाओगे तो सब के लिए सही होगा हुन भी इस पर थोड़ा सा सोचता है कि इन जॉन के साथ खुश नहीं है उससे बचाना चाहता है वो पूछता है कि क्या नए एरिया में उसे अच्छे से होगी एक दिन इंफ्रेंशन लोगों का एक बड़ा सा इवेंट होने वाला था वहाँ पर सिकुरिटी के लिए सब पुलिस को डूटी दी गई थी यहाँ पर हुन भी था थोड़े देर में जॉन और किन ये दोनों वहाँ पोचे इन दोनों ने इन दुसरे को नोटिस किया और एक शान जगा पर आकर एक दुसरे से मिले वो कैसा है एक दुसरे से पुछा थोड़े देर में वहाँ कोई आ गया तो किम वहाँ से भाग गे यह तोने एक दुसरे के साथ थे एक हुन के बॉस ने देख लिया सब बात उसने जॉन को बता दी जॉन इस इवेंट में बी इस शुटिंग के लिए एक एवाँ भी मिला था यह वो देखना जाती है तो हुन उसे शुटिंग के लिए लेकर आता है वो बहुत ही स्कीलफुल है वो फिर किम के हाथ में गन देता है कहता है कि तुम भी ट्राय करो ट्रिगर पूल करते हो सब कुछ तुमारी इमोशन्स बहार निकालो ट्रिगर पूल करते वक्त किम बहुत रोती है वो इसके लिए तो जॉन बहुत गुसा हो गया सुबा किम का पता निकालकर उसे डायक्ली उठवा लिया जॉन बहुत गुस्से में है और घर की चीज़े भी उसने तहिसने इसकी हुई है वो किम को गयता है कि तुमने जो भी किया होगा मैं इसके लिए तुम्हें माफ कर सकता हूँ मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ पर अब किम कहती है कि मैं तुमसे प्यार नहीं करती है जॉन ये मानने के लिए रेडी नहीं है वो गयता है कि तुम मिमार हो इसलिए ऐसा बात कर रही हो तुम् ही जबर्दस्ति बहुत सारे दारु पिलाते हैं जौन के ओर्डन पर यह उनका भॉस यह सब कर रहा था इनका प्लान है इनका उसे powerful drugs का injection भी देते हैं जिससे हुन मर जाए बात में उसकी body पर alcohol डाल कर उसके मूँ में cigarette देते हैं यानि कि cigarette की वज़े से आग लग जाए जब सब लोग वहाँ से चले गे तो cigarette की वज़े से आग लग सकती थे पर बारिश आगे यून ने फिर अपने फ्रेंड एडी को call कर दिया वो इस हालत में भी कींग को याद कर रहा था और उसी के लिए जीना चाहता था रॉक्टर कींग का इलाज करते हैं और एडी को गहते हैं कि बहुत अच्छी तरीके से fight कर रहा हैं यून को जब होश आता है तब उससे समझान है वो यून को कहता है कि तुम नहीं मरें ये भी ठीक है और फिर भी तुम जेल में ही रहने वाले हो वो यून पर गन भी लगाता है वो उससे कहता है कि मेंडल हॉस्पिटल में है उसका हम पूरा brain wash कर देंगे ये सुनकर हम बहुत ही गुस्सा हो गया बोस के गान लेकर उस लिया है कि इनका इलाज करने के बाद थोड़ी दिर में उसे फिर से होशाता है ये सब बात जब मीडिया को पता चलती है तब जौन की बहुत बतनामी होती है हॉस्पिटल के बाहर बहुत सारे पुलिस आ चुके है यून यहाँ से जिन्ना बाहर जाए इसके कोड़ी चांस नहीं है यून का फ्रेंड एड़ी उसे बचना चाहता है वो अपनी सुपिरियर से बात करता है पर वो कुछ भी कर नहीं पाता अब उन देखते हैं कि जिस वरकर ने पॉस को इंफार्मेशन दी थी कि उनके पास ड्रग से वही एड़ी को कॉंटक करता है वरकर को भी वो ल कि वो इसा नहीं करेंगे हम दोनों को मार डालेंगे मैं तुम्हें प्रोटिक करना चाता हूँ ये फिर एक दूसरे को करे लगा कर रोने लगते हैं एड़ी को जो वीड़ियो मिली थी अपने सुपिरियर को दिखाता है इससे प्रूव हो चुका है कि यून ने कुछ भी ग लड़ते लड़ते टेरेस पर आ जाते हैं जॉन ने जब और दिया तब उसके तुरण बात एड़े में उसे अरेश्ट कर लिया था उन और किम दोनों टेरेस पर जबाए तब इस सब लोगों को लग रहा था कि यून एक क्रिमिनल है उपर बड़े से स्क्रीन पर एड़ी विडियो चलाता है जिससे प्रूब हो जाता है कि यून ने कुछ भी गलत नहीं किया यून का बॉस भी टेरेस पर था उसे अब स्वाट टिम अरेश्ट कर रहे थी यून की वज़े से यह सब हुआ है यह सो बहुत खुसा था उसने गं निकाली और यून और किम पर चलाए यून को प्रोटेक करते करते उसे सब कुलिया लग गए यून के आंस में ही उसकी डेथ हो जाती है यून का बॉस अब भी जिन्दा है उसे स्वाट टिम ने पकड़ रखा है यून ने अगर बॉस को जाने दिया तो उससे कुछ भी नहीं होगा स्वाट टिम उसे वार्न कर पिताए थे यह समय याद करता है इसमें से एक मुमें मुम देखते है कि इम ही उनको टैंगो डांस कैसे करना है यह सिखा रही थी इन्हीं हैपी मेमिरिस के साथ यह दोनों इस दुनिया से चले चाते है इसी तरीखे से मुवी इंड होती है